Hello guys, welcome back to another video. तो गाइस इस वीडियो में हम लोग एक special type of glass manufacturing company के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अगर इस कंपनी की लास्ट 52 वीक की मैक्सिमम रिटर्न कैलकुलेट किया जाए तो वो अप्रॉक्सीमेटली 250% के आसपास के निकल के आ रही है। कंपनी प्रॉफिटेबल है एंड इस कंपनी की लास्ट पाँच साल की जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो अप्रॉक्सीमेटली 25.44% CAGR के आसपास। कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री भी है एंड उसके साथ साथ company is also expected to give a good quarterly result in March quarter. And अगर दिसंबर क्वार्टर के बारे में डिस्कस करें तो दिसंबर की क्वार्टर में भी कंपनी ने प्रॉफिट दिया एंड प्रॉफिट देने के साथ साथ दिसंबर की क्वार्टर में FIIs and DIIs दोनों ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है इस कंपनी में। तो गाइज इस वीडियो में हम लोग बेसिकली तीन पॉइंट कवर करेंगे। So the first point is fundamental analysis. यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है for short term trade and long term investment purpose. Second point is volume analysis. Volume को एनालाइज करके हम लोग फ्यूचर ट्रेंड के बारे में अंदाज़ा लगाने की कोशिश करेंगे। And the third point is technical analysis. यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे डिफरेंट टेक्निकल्स के बारे में, मतलब कहाँ पे आप लोग बाई करके चल सकते हो एंड क्या आप लोगों की टारगेट रहने वाली है फॉर स्विंग ट्रेडिंग पर्पज। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट किए पहली पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है। तो गाइज यहाँ पे आप लोग कंपनी का नेम देख सकते हो, borosil renewables लिमिटेड। कंपनी क्या करती है वो भी यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं। एक्स्ट्रा क्लियर पैटर्न ग्लास बनाती है एंड उसके साथ साथ लो आयरन सोलर ग्लास बनाती है जो कि फोटोवोल्टेइक पैनल्स में यूज़ होती है। अगर कंपनी के बारे में आप लोगों को कोई भी चीज़ डिटेल में जानना है तो कंपनी के वेबसाइट में जाके आप लोग डेफिनेटली चेक कर सकते हो। कंपनी बहुत B S E and N S E में लिस्टेड है। 8542 करोड़ के आसपास की कंपनी की मार्केट कैप है। 45.8 की पी है, 28.9% है R O C and return on equity है 19.1% के आसपास। लास्ट सिक्स मंथ्स की रिटर्न है 67.2% एंड लास्ट तीन साल की जो सेल्स ग्रोथ है वो अप्रॉक्सीमेटली 19% के आसपास के निकल के आ रही है। बुक वैल्यू से काफ़ी ऊपर ट्रेड कर रही है और यहाँ पे अगर एक साल की अप्रॉक्सीमेट मैक्सिमम रिटर्न कैलकुलेट किया जाए तो वो 251.17% के आसपास के निकल के आ रही है। डिविडेंड कंपनी देती नहीं है एंड फेस वैल्यू एक की है। अगर प्रोज एंड कॉन्स के बारे में डिस्कस करें तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। प्रोज में से तीन पॉइंट तो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही डिस्कस करे थे और लास्ट पॉइंट है कि कंपनी ने डेट रिड्यूस किया है। अगर कॉन्स में देखा जाए तो कंपनी अभी बुक वैल्यू से काफ़ी ऊपर ट्रेड कर रही है। कंपनी प्रॉफिटेबल है लेकिन डिविडेंड पे नहीं करती है। लास्ट तीन साल के रिटर्न ऑन इक्विटी दस परसेंट के आसपास है जो कि तीन साल के कंपेरिजन में काफ़ी कम है एंड प्रोमोटर्स की होल्डिंग लास्ट तीन साल में ग्यारह परसेंट कम हुई है। अगर क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में डिस्कस करें तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दिसंबर की क्वार्टर में कंपनी ने 46 करोड़ के आसपास की प्रॉफिट दिया है और यहाँ पे अगर करंट टीटीएम में देखा जाए तो करंट टीटीएम में कंपनी ऑलरेडी 186 करोड़ के आसपास की प्रॉफिट दे रही है। तो by the end of 2022 के फाइनेंशियल ईयर जो कि ऑलरेडी एंड हो चुकी है लेकिन फाइनेंस एफ वाई 2022 का रिजल्ट नहीं आउट हुई है, तो एफ वाई 2022 के रिजल्ट में आप लोग 200 करोड़ के आसपास की प्रॉफिट एक्सपेक्ट कर सकते हो फ्रॉम दिस कंपनी. अगर बैलेंस शीट के बारे में डिस्कस करें तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कंपनी ने रिजर्व इंक्रीज किया है एंड डेट रिड्यूस किया, जो कि काफ़ी सही चीज़ है किसी भी कंपनी के लिए। मतलब कंपनी एकदम राइट ट्रैक पे चल रही है। और यहाँ पे अगर देखा जाए तो रिजर्व से काफ़ी कम डेट है कंपनी के पास, टोटली तो टोटली कंट्रोल डेट रहने वाला है कंपनी के पास। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में डिस्कस करें तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, अगर तीन साल के कंपेरिजन में देखा जाए तो प्रोमोटर्स ने एंड DIIs ने अपने होल्डिंग कम किया है, बाकी FIIs ने डबल से भी ज़्यादा इंक्रीज किया है अपना होल्डिंग, जैसे कि यहाँ पे आप लोग साफ देख सकते हो। लास्ट क्वार्टर की कंपैरिजन में देखा जाए तो प्रोमोटर्स ने 0.01% अपनी होल्डिंग कम किया है, FIIs ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज किया है एंड DIIs ने भी अपनी होल्डिंग इंक्रीज किया है। और ये जो माल है वो पब्लिक से ही उठाया गया है, यहाँ पे आप लोग साफ देख सकते हो। अभी अगर प्रोमोटर्स में डिस्कस करें तो एक ही प्रोमोटर का, सॉरी एक ही नहीं, काफ़ी सारे प्रोमोटर्स का पैसा लगा हुआ है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो प्रोमोटर्स का लिस्ट। अगर FIIs में डिस्कस करें तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 4.04% होल्डिंग जो है FIIs में वो इन्फिनिटी होल्डिंग्स की है, बाकी किसका है वो यहाँ पे मेंशन नहीं है। और DIIs में 0.06% होल्डिंग किस किस की है वो भी यहाँ पे मेंशन नहीं है। अगर पब्लिक में देखा जाए तो एक ही बड़े रिटेलर की होल्डिंग है। अगर ये कैलकुलेट करते हो तो हम आप जैसे छोटे मोटे रिटेलर की जो होल्डिंग है वो अप्रॉक्सीमेटली 30.59% के आसपास की निकल के आ रही है। अभी कंक्लूजन पे आते हैं कि कंपनी एक्चुअली कैसी है for short term trade and long term investment purpose. तो देखो गाइस, दोनों के लिए ही काफ़ी बढ़िया कंपनी रहने वाली है, शॉर्ट टर्म के लिए भी एंड लॉन्ग टर्म के लिए भी। आप लोग डेफिनेटली इस कंपनी को कंसिडर करके चल सकते हो। मैं तो यही बोलूँगा लॉन्ग टर्म के लिए जाना चाहते हो तो जा सकते हो विदाउट एनी इशू। बाकी कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले लेना या तो फिर खुद के रिसर्च ऐड कर लेना, ये सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। तो गाइस ये तो हो गया हमारा फर्स्ट पॉइंट। अभी हम लोग बढ़ते हैं हमारे सेकंड पॉइंट की तरफ और देखते हैं कि फ्राइडे के दिन इस कंपनी में कितने क्वांटिटी में ट्रेडिंग हुआ था। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं एनएसई के वेबसाइट पे और अगर फ्राइडे के बारे में डिस्कस करें तो साढ़े तीन लाख क्वांटिटी के आसपास फ्राइडे के दिन ट्रेड हुआ था, जिसका value twenty three hundred nineteen point five five lakh rupees के आसपास के निकल के आ रही है। पेंडिंग ऑर्डर क्वांटिटी के बारे में डिस्कस करें तो 760 सेलिंग ऑर्डर पेंडिंग है 655.3 के प्राइस पॉइंट पे। और यहाँ पे अगर डिलीवरी परसेंटेज चेक किया जाए तो वो 37.3% के आसपास के निकल के आ रही है। मतलब मेजोरिटी ऑफ द ट्रेड जो है वो इंट्राडे में ही लिया गया है कंपेयर टू डिलीवरी ट्रेड। लोग अभी यहाँ पे पोजीशन बनाने के लिए इंटरेस्टेड नहीं है। इसका दो वजह हो सकती है। हो सकता है एक रेजिस्टेंस के आसपास कंपनी ट्रेड कर रही है या तो फिर बहुत दिनों से एक ही रेंज पे कंसोलिडेट कर रही है। अभी इस कंपनी के लिए क्या है वो तो हम लोग को एनएसई के डेली चार्ट पे जाके ही पता लगेगा एंड उसके साथ साथ हम लोग एनएसई के डेली चार्ट पे जाके ये भी चेक करेंगे कि ये जो ओवरऑल वॉल्यूम निकल के आई है क्या ये कंपनी के एवरेज वॉल्यूम है, एवरेज से ज़्यादा है या एवरेज से कम। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट किए एनएसई के डेली चार्ट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि वॉल्यूम का क्या सीन है एंड उसके साथ साथ हम लोग स्विंग ट्रेडिंग लेवल्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो गाइज यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं एनएसई के डेली चार्ट पे। अगर वॉल्यूम के बारे में डिस्कस करें तो गाइज देख सकते हो ऑलमोस्ट एवरेज के आसपास ही वॉल्यूम निकल के आई है। ऑलमोस्ट एवरेज वॉल्यूम ही आप लोग बोल सकते हो, ऑलमोस्ट एवरेज के आसपास की वॉल्यूम निकल के आई है। लेकिन जो वॉल्यूम की स्ट्रेंथ है वो slightly on the weaker side है। मेजोरिटी ऑफ द ट्रेड जो है वो इंट्रा डे में लिया गया एंड लोग क्यों यहाँ पे पोजीशन बनाएगा अपना, मतलब देखो कोई सेंस है इस बात का, कोई भी सेंस नहीं है, क्योंकि कंपनी ऑलमोस्ट लास्ट ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लास्ट ईयर के नवंबर से, एंड ऑफ नवंबर से कंसोलिडेट कर रही है, तो लोग यहाँ पे पोजीशन नहीं बनाना चाहेगा। अगर बनाएगा भी तो इस ये जो नीचे का सपोर्ट है इसके आसपास बनाएगा, इतना ऊपर जाके नहीं बनेगा। तो इसीलिए अभी मेजोरिटी ऑफ द ट्रेड जो है वो इंट्राडे में ही लिया जा रहा है। Hence the company is expected to give a good quarterly result in March quarter. तो हो सकता है मार्च क्वार्टरली की रिजल्ट के बाद ये कंपनी अपनी न्यू 52 वीक हाई हिट कर सकती है। एंड न्यू 52 वीक हाई की जो पोटेंशियल लेवल्स है ये आप लोगों के सामने यहाँ पे आप लोग साफ देख सकते हो, 833, 919 एंड 1005। और गाइस देखो, अगर आप लोग स्विंग ट्रेडर हो तो मैं आप लोग को साफ ही यही बोलूँगा कि wait for the breakout of this consolidation zone. इसके ऊपर ब्रेकआउट होने के बाद आप लोग ट्रेड ले सकते हो for the target of 833, 919 and 1005। और अगर आप लोग न्यूज़ बेस्ड ट्रेडिंग करते हो, न्यूज़ बेस्ड ट्रेडिंग करते हो तो मैं यही बोलूँगा मार्च क्वार्टरली के रिजल्ट आउट हो जाने के बाद आप लोग बाई करके चलना for the target of 833.25, 919 and 1005। लेकिन जितना एक्सपेक्ट किया जा रहा है उतना ही प्रॉफिट आना चाहिए, तो फिर उससे 19-20 होगा तो भी चलेगा, लेकिन 21 नहीं होना चाहिए। मतलब ज़्यादा डिफरेंस, मतलब ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए प्रॉफिट्स के बीच में जितना एक्सपेक्ट किया जा रहा है एंड जो प्रॉफिट आएगा उसके बीच में अगर ज़्यादा डिफरेंस हो रही है तो बाई मत करना अगर आप लोग न्यूज़ बेस्ड ट्रेडिंग करते हो तो। और अगर आप लोग स्विंग ट्रेडर हो तो इसके ऊपर जब ब्रेकआउट हो जाएगा तब आप लोग बाई करके चल सकते हो फॉर दिस टारगेट्स। तो guys that's it for this video. अगले वीडियो में मिलते हैं गाइज, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और गाइज अगर आप लोग के मन में कोई भी डाउट या क्वेरी रहती है स्टॉक मार्केट या किसी भी स्टॉक से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मेरे Instagram का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके वहाँ पर ही मुझे डीएम कर सकते हो for an one on one conversation. Thanks again for watching guys, bye guys and definitely guys stay safe.